Welcome to BSC Bihar state exam में आपका स्वागत है। यह वीडियो घटना चक्र अर्थमेटिक का जो बुक निकाले गए उसी बुक में से आज हम लोग Percentage के प्रश्न संख्या 95 से लेकर 114 तक के प्रश्नों को देखेंगे, जो परीक्षा में उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण से आधारित प्रश्न है। वीडियो शुरू करने के पहले Channel को Subscribe कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो आसानी से पहुंच सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आज की इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। पहला प्रश्न है, एक छात्र उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक प्राप्त करने होते हैं, वह 67 अंक प्राप्त किए और 13 अंकों से विफल हो गया, अधिकतम अंक ज्ञात कीजिए। देखिए, अगर Percentage में पासिंग मार्क देखा जाए तो वह 40% व्यक्ति लाता है तो क्या हो जाता है, पास हो जाता है। और संख्या में बात किया जाए तो 67 अंक तो लाया लेकिन वह 13 अंकों से फेल हो गया, यानी उसको टोटल कितना अंक लाना चाहिए था, तो उसको टोटल 80 अंक अगर लाता तो वह पास हो जाता। 13 में 67 को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 80 अंक, यानी 40% पासिंग मार्क 80 अंक के बराबर है। यानी 4 से काट देंगे, 4 दूना 8, यानी 10% का वैल्यू कितना दिया गया 20, 10% का वैल्यू दिया गया 20। तो हमसे पूछ रहा है तो अधिकतम अंक कितना होगा, अधिकतम अंक यानी 100%, या इधर 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर भी हमको क्या करना होगा, 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी अधिकतम अंक कितना होगा दो, दो सौ, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, दो विद्यार्थी ने एक परीक्षा दिए, उनमें से एक ने दूसरे से 12 अंक अधिक प्राप्त किए और उसके अंक दोनों के अंकों के योग का 60% है, उनके द्वारा प्राप्त किए गए अंक ज्ञात कीजिए। दो विद्यार्थी परीक्षा देता है, परीक्षा में ए लेता है और बी देता है। ए क्या करता है, दूसरे से 12 अंक अधिक प्राप्त करता है। अगर बी एक्स अंक प्राप्त किया तो यह ए कितना करेगा, एक्स प्लस बारह, ठीक है। आगे क्वेश्चन में कह रहा है उसके अंक उन दोनों के अंकों के योग का 60% है, यानी ए का अंक यानी एक्स प्लस बारह जो है इन दोनों के अंक यानी ए प्लस बी को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा two x, two x plus बारह का कितना परसेंट, साठ परसेंट, यानी इसका कितना साठ परसेंट के बराबर है, ठीक है। साठ परसेंट यानी जीरो से जीरो कट गया, दो से काट दे, दो छः छः, दो पच्चीस दस, फाइव, फाइव से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव एक्स प्लस बारह पच्चीस साठ बराबर कितना हो जाएगा तीन दूना छः, सिक्स एक्स प्लस बारह छः बारह छत्तीस, थर्टी सिक्स। ये देखिए एक्स इधर आ जाएगा तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस, इधर आके घट जाएगा चार, ये हो जाएगा पाँच में से तीन गया दो, ट्वेंटी फोर, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया ट्वेंटी फोर, यानी बी ने कितना अंक प्राप्त किया ट्वेंटी फोर, और ए का बात किया जाए तो यह कितना प्राप्त करेगा ट्वेंटी फोर में ट्वेल्व जोड़ेंगे तो थर्टी सिक्स, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट।
एक कक्षा के दो सेक्शन है जिनमें से 20 और 30 विद्यार्थी है। सेक्शन में दो सेक्शन है जिसमें एक में 20 और दूसरा में 30 विद्यार्थी है। इन सेक्शनों में उत्तीर्ण विद्यार्थियों का प्रतिशत 80% और 60% है। पूरी कक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों का प्रतिशत ज्ञात है। सेक्शन ए में कितना स्टूडेंट है, 20 स्टूडेंट, और सेक्शन बी में मान लेते हैं 30 स्टूडेंट है। यानी टोटल स्टूडेंट का बात किया जाए तो टोटल स्टूडेंट कितना है, 50। क्या करा है, इनमें से सेक्शन ए में 20 में क्या करा, 80% पास हुआ है, यानी 20 का 80% निकालिएगा तो आठ दूना सोलह आएगा। और 30 का कितना परसेंट, 60% पास हुआ है, यानी छः अठारह, अठारह पास हुआ, यानी टोटल पास स्टूडेंट कितना हो गया, अठारह प्लस सोलह यानी आठ दो दस चार चौदह, एक एक दो एक तीन, यानी थर्टी फोर स्टूडेंट पास हुआ है। Total pass student thirty four, total student कितना था पचास, यानी Percentage निकालना है तो पचास से डिवाइड कर देंगे, मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, Percentage निकल जाएगा। पचास दूना सौ दो, चार दूना आठ, तीन दूना छः, यानी सिक्सटी एट परसेंट स्टूडेंट ने पास किया है। यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक स्कूल के 80 और 60 छात्र लगातार दो वर्ष अंतिम परीक्षा में बैठे, जिनमें से क्रमशः 60% और 80% छात्र पास हुए। पास हुए छात्रों का औसत दर कितना है? देखिए पहला 80 स्टूडेंट पहला वर्ष बैठता है, इसमें से कितना 60% स्टूडेंट पास हो जाता है, कितना 60%, यानी आठ छह अड़तालीस, यानी 48 स्टूडेंट पास हो जाता है। दूसरा वर्ष 60 स्टूडेंट बैठता है और इसमें से कितना 80% स्टूडेंट पास हो जाता है, यानी आठ छह अड़तालीस, फोर्टी एट पास हो जाता है। टोटल स्टूडेंट दो साल में कितना स्टूडेंट बैठा, तो 80 प्लस 60 कितना हो जाएगा, 140, 140 स्टूडेंट। और टोटल पास कितना हुआ, यानी 48 प्लस 48, आठ दूना सोलह, चार दूना आठ एक नौ, नाइन्टी सिक्स स्टूडेंट पास हो गया। कितना में, 140 स्टूडेंट में, गुने 100 यानी 100% निकाल देंगे, जीरो से जीरो काट देते हैं, दो से काट दे, दो से चौदह, दो से कट जाएगा, चार दूना आठ, एक बच रहा है, आठ दूना सोलह, अड़तालीस, चार सौ अस्सी बटा दस, चार सौ अस्सी बटा सेवन, सात से काटिएगा तो सात चौक अट्ठाईस, सात छक बयालीस, सात छक बयालीस, छः यानी सिक्स एट सिक्सटी एट पूर्णांक फोर बाई सेवन परसेंट इसका करेक्ट फ्रैक्शन प्राप्त हो जाएगा। यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक तिमाही परीक्षा में एक विद्यार्थी को 30% अंक प्राप्त हुए और वह 12 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। उसी परीक्षा में एक विद्यार्थी ने 40% अंक प्राप्त किया और उसे उत्तीर्ण होने के लिए अपेक्षित न्यूनतम अंक से 28 अंक अधिक प्राप्त हुआ। उस परीक्षा में पूर्णांक कितना है? देखिए हमको क्या पता करना है, पासिंग मार्क पहले सीखना है। पासिंग मार्क।
पासिंग पासिंग मार्क के बारे में बात किया जाए तो देखिए एक विद्यार्थी कितना 30 परसेंट अंक प्राप्त करता है और क्या करता है 12 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाए। अगर वह 12 अंक और लिया था 30 परसेंट प्लस बारह तो वो क्या होता है पास हो जाता। और दूसरा विद्यार्थी क्या करता है 40 परसेंट अंक लाता है, कितना 40 परसेंट, लेकिन वह पासिंग मार्क से 28 अंक ज़्यादा लिया जाता है। अगर 28 अंक घटा देंगे तो एक्चुअल में पासिंग मार्क निकल जाएगा। अब यहाँ से हम लोग सिंपल सॉल्व कर देते हैं, Percentage को एक तरफ रखते हैं, बिना Percentage को एक तरफ। ये 28 माइनस में तो इधर प्लस में आ जाएगा, यानी 12 प्लस अट्ठाईस, ये Percentage 40 परसेंट माइनस कितना 30 परसेंट, यानी इधर बचेगा आपको कितना 10 परसेंट बराबर कितना आ जाएगा 10 परसेंट बराबर आठ दो दस दो तीन एक चार चालीस, दस परसेंट का वैल्यू आ गया चालीस। हमसे पूछ रहा है पूर्णांक अधिकतम उस परीक्षा का पूर्णांक कितना है, यानी हंड्रेड परसेंट कितना है, दस परसेंट का वैल्यू चालीस है तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा चार सौ, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन डी, क्लियर है। नेक्स्ट, एक एक परीक्षार्थी को किसी परीक्षा में 20 परसेंट अंक प्राप्त हुए और वह 30 अंकों से फेल हो गया, किंतु वह 32 परसेंट अंक प्राप्त करता तो उसे न्यूनतम पूर्णांक से बयालीस अंक अधिक प्राप्त होते। उत्तीर्णता का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए एक विद्यार्थी कितना 20 परसेंट अंक लाता है, अगर वह 30 अंक और ले आता तो पास हो जाता, लेकिन वही विद्यार्थी अगर 32 परसेंट अंक लाता तो 42 अंक अधिक हो जाता। अगर 42 अंक इसमें से घटा देंगे तो वह पासिंग मार्क हो जाएगा, यानी 32 परसेंट में से 20 परसेंट घटेगा तो ये आ जाएगा कितना 12 परसेंट, बयालीस इधर आ जाएगा तो दो चार तीन सात सेवेंटी टू, बारह से कट जाएगा कितना मरते छः मरते बारह छक बहत्तर छः मरते, यानी हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना आ जाएगा छः सौ, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना आ जाएगा छः सौ। हमसे क्या पूछ रहा है तो उत्तीर्णता का प्रतिशत ज्ञात कीजिए, यानी टोटल 600 है, 600 का एग्जाम हो रहा था जिसमें से एक विद्यार्थी ने 20 परसेंट अंक लाया, वह कितना अंक लाया बीस पच्चीस सौ, यानी छः दूना बारह एक सौ बीस अंक लाया, लेकिन वह 30 अंक और उसको लाता तब पास हो जाता, यानी 120 प्लस 30 अंक यानी 150 अंक पासिंग मार्क है, 150। वह कितना में 600 में, टोटल 600 में गुने 100 कर देंगे, 150 यहाँ भी लिख देते, गुने 100 कर देंगे, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन से काट देते, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, पचास मरते, दो से कट जाएगा ये पचास कितना पच्चीस मरते, यानी पासिंग मार्क कितना था ट्वेंटी फाइव, यानी ट्वेंटी फाइव अंक लाता तो वह व्यक्ति क्या हो जाता पास हो जाता, यानी correct answer option B. Next, एक परीक्षा में 19 परसेंट विद्यार्थी गणित में और 10 परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए, फेल हुए। यदि सारे विद्यार्थियों में से 60 परसेंट विद्यार्थी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए तो दोनों विषय में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए टोटल स्टूडेंट में साठ सात परसेंट विद्यार्थी दोनों विषय में क्या होता है फेल होता है। देखिए वेन डायग्राम से हम लोग समझते हैं एक क्वेश्चन को।
सात परसेंट विद्यार्थी ऐसा है जो दोनों विषय में क्या हो रहा है, फेल हो रहा है, ठीक। और क्वेश्चन में क्या कर रहा है, उन्नीस परसेंट विद्यार्थी गणित में, यानी ये मैथ है और ये क्या है, मैथ है और ये है इंग्लिश, ठीक है। मैथ में कितना उन्नीस परसेंट, तो सात परसेंट यहाँ हो गया, तो बचा कितना, सात आठ एक नौ दो, यानी बारह परसेंट मैथ में और दस परसेंट का बात किया, सात यहाँ तो तीन परसेंट इंग्लिश में, यानी टोटल का बात किया जाए तो सात तीन दस दो बारह के दो हासिल एक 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 दो, यानी बाईस परसेंट स्टूडेंट ऐसा है जो टोटल में क्या हो रहा है, फेल हो रहा है, अनुत्तीर्ण हो रहा है। पूछ रहा है दोनों विषय में उत्तीर्ण होने वाले यानी पास कितना हुआ है, फेल होने वाला कितना आ गया, फेल का आ गया कितना, फेल हो रहा है बाईस परसेंट, तो पास कितना होगा, पास को हंड्रेड में से घटा लेंगे, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी टू यानी दस में से दो गया आठ, नौ में से दो गया सात, सात आठ एक नौ, यानी सेवेंटी एट परसेंट विद्यार्थी दोनों विषय में क्या हो रहा है, पास हो रहा है, यानी correct answer option D. Next, एक परीक्षा में सौ पर अंक के तीन विषय है, एक छात्र पहले विषय में साठ परसेंट, दूसरे विषय में अस्सी परसेंट अंक प्राप्त किए, कुल मिलाकर उसे सत्तर परसेंट अंक प्राप्त हुए, तो तीसरे विषय में उसने अंकों का प्रतिशत क्या होगा। यानी एक विद्यार्थी क्या करता है, टोटल सौ सौ अंक का तीन विषय है, सौ अंक यहाँ है, सौ अंक यहाँ है और सौ अंक यहाँ है, ठीक है। उसने क्या करता है, टोटल तीन सौ का एग्जाम हो रहा है, तीन सौ का, टोटल तीन सौ का। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक विद्यार्थी क्या करता है, पहले विषय में साठ परसेंट अंक लाता है, यानी सौ का अगर साठ परसेंट ज्ञात कीजिएगा तो साठ अंक ला रहा है। दूसरा विद्यार्थी क्या करता है, सौ का अस्सी परसेंट अंक लाता है, कितना, अस्सी परसेंट, यानी अस्सी अंक ला रहा है। तीसरा विद्यार्थी के बारे में हमसे पूछ रहा है, तीसरा विद्यार्थी के अंक का प्रतिशत ज्ञात कीजिए और कह रहा है कि कुल मिलाकर सत्तर परसेंट अंक प्राप्त हुआ, टोटल तीन सौ का अर्थात तीन सौ का सत्तर परसेंट ज्ञात कीजिएगा, सात या इक्कीस, दो सौ दस अंक होना चाहिए। टोटल अंक कितना आना चाहिए, दो सौ दस। साठ अंक तो पहला विद्यार्थी लिया है, दूसरा विद्यार्थी अस्सी लिया है, यानी प्लस तीसरा विद्यार्थी एक अंक लाएगा, यानी टोटल को जोड़ेंगे तो दो सौ दस हो जाएगा, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ दस माइनस छः चार दस, आठ दो दस चार चौदह, एक सौ चालीस, यानी ये आ जाएगा जीरो, चार क्या छः चार दस यानी सात, सत्तर अंक लाना होगा किसको, दूसरा विद्यार्थी को, यानी सत्तर परसेंट, यानी सौ का या इसको कितना सत्तर अंक लाना है, सौ में सत्तर अंक लाना है, यानी सेवेंटी परसेंट लाना, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, लिख रहा है किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए एक विद्यार्थी को 36 परसेंट अंक की आवश्यकता थी। 36 परसेंट अगर अंक लाता तो वह विद्यार्थी क्या हो जाता, पास हो जाता। 190 अंक प्राप्त करने वाला एक विद्यार्थी 35 अंकों से फेल हो गया, यानी 190 अंक तो लाया लेकिन 35 अंक अगर वह और लाता तो वह पास हो जाता, यानी पासिंग मार्क यानी 36 परसेंट बराबर कितना दिया गया है, पाँच नौ एक दस दो बारह यानी एक बारह दो एक एक दो सौ पच्चीस यानी थर्टी सिक्स परसेंट का वैल्यू दिया गया दो सौ पच्चीस। अब इसको काट सकते हैं कितना, नौ से काट देते नौ चौक छत्तीस, नौ से काट देते नौ चौक छत्तीस, चार मरते, नौ से ये कट जाएगा कितना मरते, नौ दूना अठारह और अब चार बार नौ पच्चीस पैंतालीस, पच्चीस मरते। हमको पता है चार परसेंट का वैल्यू दिया गया ट्वेंटी फाइव, इसमें अगर हम पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो इधर भी हमको क्या करना होगा, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा, पच्चीस चौका सौ यानी हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस। पच्चीस में पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो छः सौ पच्चीस। पूछ रहा है पूर्णांक कितना का था, हंड्रेड परसेंट यानी छः सौ पच्चीस का, यानी correct answer option B. Next लिख रहा है एक उम्मीदवार को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण करने के लिए 40 परसेंट अंक की प्राप्त करने की जरूरत है। अगर कोई व्यक्ति 40 परसेंट अंक लाता है तो वह उम्मीदवार क्या होता, पास हो जाता। यदि वह 220 अंक प्राप्त करने वाला उम्मीदवार 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, यानी 220 प्लस उसको कितना अंक चाहिए था, 20 अंक एक्स्ट्रा चाहिए था, यानी 40 परसेंट का वैल्यू कितना दिया गया 240, 40 परसेंट का वैल्यू 240, जीरो से जीरो कट गया, छः से काट देते छः चार के चौबीस, छः मरते, यानी एक परसेंट का वैल्यू कितना आ गया सिक्स, एक परसेंट का वैल्यू सिक्स आ गया, तो उससे अधिकतम अंक यानी हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना आ जाएगा छः सौ, छः सौ यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, किसी परीक्षा में एक हज़ार लड़के और आठ सौ लड़कियां हैं, लड़के का साठ परसेंट और लड़कियां का पचास परसेंट उत्तीर्ण हुए, तो परीक्षा में अनुत्तीर्ण हुए प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए टोटल बॉय कितना है, बॉय है और गर्ल है, ठीक। बॉय टोटल कितना है, एक हज़ार लड़के हैं और गर्ल कितना है आठ सौ। पूछ क्या रहा है तो साठ परसेंट और पचास परसेंट पास हुआ है, पास कितना दे रहा है, पास का बात किया जाए तो बॉय का और गर्ल का बात किया जाए, पास का कितना दिया गया बॉय साठ परसेंट और गर्ल दिया जा रहा है पचास परसेंट, ये पास है। तो फेल का बात किया जाए तो फेल कितना हो जाएगा, ये चालीस परसेंट बॉय फेल होगा और ये अब गर्ल कितना पचास परसेंट, Percentage में बात करेंगे। अब यहाँ कह रहा है यानी बॉय कितना है एक हज़ार, एक हज़ार का चालीस परसेंट निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, चार सौ, एक हज़ार का चालीस परसेंट हो जाएगा चार सौ, और आठ सौ का पचास परसेंट निकालेंगे पचास परसेंट तो ये कितना हो जाएगा डबल जीरो से डबल जीरो, आठ चार दूना आठ यानी चार सौ, यानी ये कितना हो गया, ये सभी जो निकला ये फेल निकला, कितना फेल। हमसे क्या पूछ रहा है तो अनुत्तीर्ण हुए प्रतिशत ज्ञात किया, टोटल 800 फेल हो रहा है, टोटल 800 स्टूडेंट, टोटल स्टूडेंट कितना था 1800 गुने हंड्रेड, सौ से मल्टीप्लाई डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, चार से काट देते हैं नौ दूना अठारह, चार दूना आठ, चार सौ, चार सौ बटा नौ को अगर डिवाइड कीजिएगा नौ से, नौ चौक छत्तीस, चार मरते थर्टी सिक्स बचेगा कितना फोर जीरो, नौ चौक छत्तीस चौवालीस छः यानी फोर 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 समथिंग आएगा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, किसी विद्यार्थी ने विज्ञान में विषय में 300 में से 32 परसेंट अंक अर्जित किए, वह भाषा में 200 अंक वाले प्रश्नों पत्र में कितना प्रतिशत अंक अर्जित करे ताकि उसे कुल मिलाकर 46 परसेंट अंक हो। यानी टोटल एग्जाम 300 प्लस कितना 200 का हुआ, यानी टोटल एग्जाम कितना का होता है 500 का। 500 में उसको कितना अंक लाना चाहिए, 46 परसेंट अंक लाना। 46 परसेंट कहने का मतलब कितना हो गया, छः पच्चीस तीस के शून्य हासिल तीन, तीन पाँच को बीस, बीस तीन तेईस, दो सौ तीस अंक उसको लाना था। कितना, 230 अंक उसको प्राप्त करना था, ठीक। लेकिन उसने क्या किया, 300 में से 300 में से कितना किया, 300 में से 32 परसेंट अंक लाया। 300 का अगर 32 परसेंट ज्ञात कीजिएगा तो ये आ जाएगा आपको कितना, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, तीन दूना छः, तीन तीन नौ, नाइन्टी सिक्स अंक तो ले आया। अब उसको एक्स्ट्रा कितना अंक लाना था, यानी टोटल 230 में से 230 में से 96 ले आया तो बचा कितना, 230 में से 96 को अगर घटाएंगे तो ये आ जाएगा आपको कितना, 134, 134 यानी 134 अंक उसको लाना है। या 134 अंक किस में से लाना है, 200 अंक में से 134 अंक लाना है, यानी 134 अंक कहाँ से लाना है, 200 में से, बटा 200 गुने 100, यानी 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, दो से काटिएगा तो छः दूना बारह, बारह सात दूना चौदह, यानी सिक्सटी सेवन परसेंट लाना था उसको, कितना, सिक्सटी सेवन परसेंट, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, परिणीता को गणित में विज्ञान से 30 अंक अधिक मिले, उसे गणित में मिले अंक गणित और विज्ञान के अंकों के योग का 60 परसेंट है, तो उसे विज्ञान में कितना अंक मिला था। क्या कर रहा है परिणीता को, क्या कर रहा है गणित में, मैथ में और किसका, साइंस में। क्या कर रहा है परिणीता को गणित में विज्ञान से 30 अंक अधिक मिले, साइंस में अगर एक्स मिलता है तो मैथ में कितना मिले, एक्स प्लस थर्टी। आगे क्या कर रहा है, उसे गणित में मिले अंक यानी एक्स प्लस थर्टी मिले अंक गणित और विज्ञान के अंकों का योग, यानी इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, टू एक्स प्लस थर्टी, अंकों के योग का साठ परसेंट है, इसका साठ परसेंट निकाल देंगे। जब साठ परसेंट निकालिएगा तो जीरो से जीरो कैंसिल, दो से काट दे, दो छः, दो पच्चीस दस, पाँच मारते, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिएगा तो फाइव एक्स प्लस पाँच छः पंद्रह, एक सौ पचास बराबर कितना हो जाएगा, तीन दूना छः, सिक्स एक्स प्लस तीन तीन नौ नब्बे। देखिए ये फाइव एक्स है तो इधर आके घट जाएगा, यानी एक्स बराबर ये नब्बे इधर आ जाएगा जीरो, नौ एक दस, यानी साठ बचेगा, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया सिक्सटी। हमसे पूछ रहा उसने विज्ञान में कितने अंक प्राप्त किए, तो साइंस में कितना साठ अंक प्राप्त किया था, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, लिख रहा है ए बी तथा सी तीन छात्र है, ए को बी से छत्तीस परसेंट अंक कम तथा सी को सोलह परसेंट अधिक अंक प्राप्त होते हैं। यदि बी को 145 अंक प्राप्त हुए तो सी को कितना अंक प्राप्त होगा। देखिए क्वेश्चन में क्या कर रहा है।
यहाँ क्या करा है, बी को कितना अंक प्राप्त हो रहा है, बी को करा है 145 अंक, 145। क्वेश्चन में क्या करा है, ए को बी से 36% अंक कम मिला है, तो ए को कितना अंक मिलेगा, ए को अंक मिलेगा 145 में से 36% कम यानी 64%, यानी ए को कितना मिलेगा 64%, 145 का 64%। आगे क्या कर रहा है, तथा सी से 16% अधिक अंक प्राप्त हुआ है। किसको, ए को जो है सी से 16% अधिक, यानी सी को जो कुछ अंक प्राप्त होगा सी से उससे 16% अधिक यानी 116 बटा सौ, या किसके ए के बराबर होगा। ए का वैल्यू कितना है 145, 145 मल्टीप्लाई 64 बटा 100, यानी 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, सी बराबर कितना हो जाएगा 145 मल्टीप्लाई 64 डिवाइड बाय कितना 116। आगे क्या करा, सी को कितना अंक प्राप्त किया, बस इसको सिंप्लीफाई कर देना है। इसको सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, दो से काट देते हैं, दो से काटिएगा तो सात दूना चौदह, दो से काटिएगा दो पचे दस, आठ दूना सोलह, ये दो से कट जाएगा तीन दूना छः, दो दूना चार, बत्तीस मरते। अब क्या कीजिए, दो से काट देते सोलह दूना बत्तीस, सोलह मरते, ये दो से कट जाएगा कितना मरते, दो दूना चार, नौ दूना अठारह, उनतीस मरते। नौ से काटिएगा नौ पचे पैंतालीस और पाँच पाँच दूना दस, चार चौदह, नौ पचे पैंतालीस, पाँच मरते, यानी सोलह पचे कितना हो जाएगा अस्सी, यानी सी को कितना अंक प्राप्त हुआ एट्टी अंक, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, किसी परीक्षा में 35% छात्र हिंदी में फेल हुए, 45% छात्र अंग्रेजी में फेल हुए और 20% छात्र दोनों विषय में फेल हुए। उन छात्रों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए जो दोनों विषय में पास हुए हैं। यानी सबसे पहले हमको क्या करना है, फेल का जो डायग्राम है, फेल का डायग्राम बना लेते हैं। डायग्राम कैसे बनेगा देखिए, ये एक हो गया और ये एक हो गया, ठीक। इसमें क्या कर रहा है, एक हिंदी का बात कर रहा है और दूसरा क्या इंग्लिश का बात कर रहा है, ठीक। हिंदी में क्या कर रहा है कि दोनों विषय में 20% छात्र दोनों विषय में क्या हुए, फेल हुए, यानी हिंदी और इंग्लिश 20%। हिंदी का बात किया तो 20% दोनों में, तो बचा कितना, यानी 15% हिंदी में। और इंग्लिश का बात किया जाए तो 45 दोनों में, तो बचा कितना, 25% इंग्लिश में। यानी ओवरऑल जोड़ा जाए तो पाँच पाँच दस के शून्य हासिल एक दो दो चार एक पाँच एक छः, यानी साठ परसेंट स्टूडेंट क्या हो रहा है, फेल हो रहा है। फेल कितना हो रहा है, साठ परसेंट। कुछ क्या रहा है तो उन छात्रों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए जो दोनों विषय में पास हुए, तो साठ परसेंट फेल हुआ है तो पास कितना होगा, नॉर्मल सी बात है हंड्रेड परसेंट में से साठ परसेंट घटा लेंगे यानी चालीस परसेंट, यानी चालीस परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो पास हुए, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन डी। नेक्स्ट।
पच्चीस सौ लोगों में से केवल साठ परसेंट में बचत करने की आदत पाई गई। उनमें से तीस परसेंट बैंक में बचत करते हैं, बत्तीस परसेंट डाकघर में और शेष शेयर में। तो शेयर धारकों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए टोटल स्टूडेंट कितना है, टोटल स्टूडेंट कितना है पच्चीस सौ। केवल साठ परसेंट में बचत करने की आदत है। पच्चीस सौ का अगर हम साठ परसेंट निकाल दें, पच्चीस सौ का अगर साठ परसेंट निकाल दे तो यह क्या करता है, सेविंग करता है, यानी डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, यानी जीरो छः पच्चीस तीस के शून्य हासिल तीन, छः दूना बारह, बारह तीन पंद्रह, यानी पंद्रह सौ स्टूडेंट ऐसे हैं जिनमें बचत करने की आदत है। यदि उनमें से तीस परसेंट बैंक में बचत करते, यानी पंद्रह सौ में बचत करने का आदत है, उनमें से क्या करता है तीस परसेंट बैंक में बचत करता है और बत्तीस परसेंट डाकघर में बचत करते हैं, यानी तीस परसेंट बैंक में बचत करेगा प्लस बत्तीस परसेंट डाकघर में बचत करेगा, यानी कितना बचत कर रहा है, यानी सिक्सटी टू परसेंट में बचत करने की आदत है। कहाँ, बैंक और डाकघर में। कहाँ, बैंक और डाकघर में कितना बचत करेगा, सिक्सटी टू परसेंट। इसका सिक्सटी टू परसेंट अगर हम लोग निकालेंगे तो ये देखिए ये कितना आ जाएगा, इसका सिक्सटी टू परसेंट निकालेंगे तो ये आ जाएगा डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, पंद्रह दूना तीस के शून्य हासिल एक, पंद्रह छक्का नब्बे, नब्बे और एक कितना हो जाएगा इक्यानवे, यानी नाइन्टी वन स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनको बचत करने की आदत होगा। बचत नहीं, टोटल कितना था पंद्रह सौ, शेयर धारकों की संख्या कितना होगा पंद्रह सौ, जिसमें से नौ सौ दस व्यक्ति क्या है वह बैंक और डाकघर में बचत करता है, तो बचा कितना, दस में से एक गया नौ, ये हो गया चौदह, चौदह में से नौ जाएगा तो नौ के दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, यानी पाँच, यानी पाँच सौ नब्बे, पाँच सौ नब्बे स्टूडेंट ऐसे होंगे, पाँच सौ सत्तर आएगा, एक मिनट, पंद्रह दूना तीस के शून्य हासिल तीन, पंद्रह छक्का नब्बे, नब्बे आ तीन कितना हो जाएगा तिरानवे, यानी नौ सौ तीस आ जाएगा, यानी पंद्रह सौ में से नौ सौ तीस को घटाएंगे तो जीरो, दस में से तीन गया सात, यानी पाँच सौ सत्तर स्टूडेंट ऐसे हैं जो क्या करते हैं शेयर में बचत करते हैं। कहाँ, शेयर में। आप इस प्रश्न को ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए टोटल का हमको पता चल गया पंद्रह सौ में बचत करने की आदत है, कितना पंद्रह सौ का। अब देखिए जिसमें से साठ परसेंट क्या करता है, बासठ परसेंट क्या करता है बैंक और डाकघर में बचत करता है, तो बचा कितना, तो बासठ परसेंट जमा करता है तो बचेगा कितना अड़तीस परसेंट, यानी अड़तीस परसेंट ऐसा होगा जो शेयर में पैसा लगाएगा। कहाँ, शेयर में, यानी टोटल पंद्रह सौ का अड़तीस परसेंट ऐसे है जो शेयर में पैसा लगाएंगे, यानी पंद्रह सौ का अड़तीस परसेंट निकालें, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, पंद्रह, देखिए पंद्रह में अड़तीस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना पाँच सौ सत्तर, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? Option B. नेक्स्ट, किसी कक्षा में बहत्तर परसेंट विद्यार्थियों ने जीव विज्ञान और चौवालीस ने गणित लिया, ठीक। यदि प्रत्येक विद्यार्थियों ने जीव विज्ञान अथवा गणित में से कम से कम एक विषय लिए, चालीस विद्यार्थियों ने दोनों विषय लिए हैं, तो कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए टोटल स्टूडेंट कितना है, बहत्तर परसेंट लेता है जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी लेता है बहत्तर परसेंट, सेवेंटी टू परसेंट, और क्या कर रहा है गणित यानी मैथ लेता है फोर्टी फोर परसेंट, यानी ओवरऑल बात किया जाए तो ये कितना हो जाएगा चार दो छः, सात तीन दस दो बारह, चार दो छः सात तीन दस एक ग्यारह, यानी एक सौ सोलह परसेंट स्टूडेंट क्या हो रहा है, यानी सौ से कितना जा रहा है सोलह परसेंट, यानी सोलह परसेंट स्टूडेंट ऐसा है जो दोनों विषय लेंगे, यानी मैथ और यानी जीव विज्ञान और मैथ लेने वाले स्टूडेंट की संख्या कितना आ गया सोलह परसेंट, ठीक है। सोलह परसेंट स्टूडेंट दोनों लेगा तो बीच में हम लिख देते हैं सोलह परसेंट। इधर देखिए ये हो गया जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी और ये हो गया मैथ। बायोलॉजी में कितना लेता है सेवेंटी टू, यानी सोलह परसेंट यहाँ हो गया तो बचा कितना सोलह परसेंट। अगर आप यहाँ देख रहे हैं तो बचेगा कितना, हमसे पूछ गया चालीस विद्यार्थी ने दोनों विषय लिए, यानी सिर्फ दिया गया सोलह परसेंट का ही वैल्यू दिया गया फोर्टी, यानी चार से कट जाएगा चार चौको सोलह, यानी चार परसेंट का वैल्यू कितना दिया गया दस। हमको इसको हंड्रेड बनाने के लिए पच्चीस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इधर भी हमको क्या करना है ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी पच्चीस चौका सौ, यानी सौ परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा दो सौ पचास, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन सी। क्लियर है? अगर आप इसको अलग अलग इन दोनों का भी निकालते हैं तो इसका भी कोई ज़रूरत इस प्रश्न में नहीं है। इसमें सिर्फ यही करा है कि चालीस परसेंट विद्यार्थी जो है दोनों विषय लेते हैं, हमको पता चल गया कि सोलह परसेंट स्टूडेंट ऐसे है जो दोनों विषय ले रहे हैं, यानी सोलह परसेंट का वैल्यू दिया गया है चालीस, इससे हमने क्या किया हंड्रेड परसेंट निकाल लिया। नेक्स्ट, किसी परीक्षा में साठ परसेंट छात्र अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, सत्तर परसेंट हिंदी में और चालीस परसेंट दोनों में। अब अंग्रेजी और हिंदी दोनों में अनुत्तीर्ण छात्रों की संख्या ज्ञात कीजिए, यानी दोनों क्या करा है स्टूडेंट की, अगर हम पास का पहले निकाल लें तो उसके बाद फेल निकल जाएगा। सबसे पहले पासिंग हम लोग कैसे निकालते हैं यह देख लीजिए। वेन डायग्राम हमको सिखाता क्या है, चालीस परसेंट हमको वेन डायग्राम की मदद से हम लोग सॉल्व करेंगे। एक में इंग्लिश है यानी इंग्लिश और दूसरा क्या है हिंदी, हिंदी, ठीक। दोनों में चालीस परसेंट स्टूडेंट दोनों में पास होते। इंग्लिश में कर रहा है साठ परसेंट यानी चालीस यहाँ आ गया तो बचा कितना बीस परसेंट।
हिंदी में कितना करा है, सत्तर है, चालीस यहाँ आ गया तो बचा कितना, तीस परसेंट, यानी चार तीन सात आठ एक नौ, नब्बे परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जो सभी में क्या हो रहे हैं, पास हो रहे हैं। पूछ क्या रहा है, अंग्रेजी और हिंदी दोनों में अनुत्तीर्ण यानी फेल का पूछ रहा है। नब्बे परसेंट पास होगा तो दस परसेंट क्या होगा, फेल होगा, दस परसेंट क्या होगा, फेल होगा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, एक परीक्षा में किसी प्रत्याशी ने तीस परसेंट अंक प्राप्त किया और वह छः अंकों से फेल हो गया। तीस परसेंट अंक लाया, अगर वह छः अंक और लाता तो पास हो जाता। दूसरे ने क्या किया, चालीस परसेंट अंक प्राप्त किए और वह न्यूनतम अंकों से छः अंक अधिक लिया है, अगर इसमें से छः घटा देंगे तो पास हो जाएगा, यानी छः छः बारह अंक बराबर कितना होगा, दस परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस अंक क्या है, पासिंग मार्क है, एक सौ बीस अंक क्या है, टोटल एग्जाम का मार्क है, यानी correct answer option B. Next क्या करा है, किसी परीक्षा में अस्सी परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में, पचासी परसेंट गणित में और पचहत्तर परसेंट दोनों विषय यानी अंग्रेजी और गणित में उत्तीर्ण हुए। चालीस विद्यार्थी इन दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए, तो परीक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे। देखिए वेन डायग्राम हमको क्या सिखाता है, इसी के मदद से सॉल्व करेंगे। क्या कर रहा है कि दोनों में कितना है, पचहत्तर परसेंट, यानी पचहत्तर परसेंट दोनों में क्या हो रहा है, पास हो रहा है, ठीक। अस्सी परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में, यानी पचहत्तर यहाँ आ गया तो बचा कितना, पाँच परसेंट इंग्लिश में। और मैथ का बात किया जाए तो पचासी परसेंट, पचहत्तर यहाँ आ गया तो बचा कितना, दस परसेंट, यानी पचासी, यानी टोटल देखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच पाँच दस, सात एक आठ एक नौ, नब्बे परसेंट स्टूडेंट क्या है, पास हो रहा है। तो फेल कितना होगा, तो फेल कितना होगा, तो आप देखिए तो दस परसेंट स्टूडेंट फेल होंगे। और क्वेश्चन में क्या करा है, चालीस स्टूडेंट दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए, यानी दस परसेंट का वैल्यू दिया गया चालीस, तो हंड्रेड परसेंट एक जीरो यहाँ चिपकाएंगे तो एक जीरो यहाँ, यानी हंड्रेड परसेंट का वैल्यू आ जाएगा चार सौ, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। क्लियर है, चलिए next. Thank you for watching this video. ऐसे ही वीडियो पाने के लिए अपने channel B S C Bihar state exam को Subscribe करें, साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो आसानी से पहुंच सके। Thank you once again.